हेलो फ्रेंड्स, तो आज हम बनाएंगे Dry Fruits Namkeen, जिसको बनाना है आसान, खाने में so tasty and healthy. Friends, जब भी घर में गेस्ट आने वाले हो ना तो इससे बेस्ट ऑप्शन तो हो ही नहीं सकता। आप चाहे तो इसे स्टोर करके भी रख सकते हैं और जब घर में मेहमान आने वाले हो ना तो ईजिली सर्व भी कर सकते हैं। लेकिन आप मेरे वीडियो को एंड तक देखेंगे ना तभी पता चलेगा कि ये रेसिपी हमने कैसे बनाई है। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। तो कढ़ाई को यहाँ पर हमने गैस पर रख दिया है और गैस की फ्लेम को लो पर सेट कर दिया है और साथ ही में टू टेबल स्पून देसी घी डाल दिया है। घी जैसे ही गर्म हो जाए ना तो इसमें हम टू कप मखाना डाल देंगे और इसे रेगुलरली चलाते जाएंगे और गैस की फ्लेम को लो मीडियम पर सेट कर देंगे। इसे रेगुलरली चलाते जाना है। अगर हमने इसको बीच में छोड़ दिया ना तो ये कहीं से जल जाएंगे और कहीं से भुन जाएंगे। तो प्लीज़ एक बात का विशेष ध्यान रखें, तो इसे रेगुलरली चलाते जाना है। मखानों को रेगुलरली चलाते रहने से ये अंदर तक क्रिस्पी हो जाएंगे फ्रेंड्स। मखाने अंदर तक क्रिस्पी नहीं होंगे ना तो खाने में मज़ा नहीं आएगा। अगर थोड़े से भी कम सिके रह गए तो ये अंदर से चिपकेंगे, मतलब खाएंगे ना तो ये स्टिकी हो जाएंगे। तो प्लीज़ इसे रेगुलरली चलाते जाइए और अंदर तक क्रिस्पी करते जाइए। आपको मैं चेक करके बताती हूँ, वाओ, ईजीली टूट गया है ना फ्रेंड। तो यहाँ पर इसकी प्रॉपरली सिकाई हो गई है। तो प्रॉपरली सिकाई होने के बाद इसको हम प्लेट में निकाल लेंगे। कढ़ाई अभी भी गर्म है तो इसमें हम वन स्पून देसी घी डाल देंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं घी प्रॉपर तरीके से मेल्ट हो गया है। तो साथ ही में इसमें हम वन फोर्थ कप काजू और वन फोर्थ कप बादाम डाल देंगे और गैस की फ्लेम को लो पर सेट कर देंगे। लो पर सेट करने के बाद इसे रेगुलरली चलाते जाएंगे ताकि ये क्रिस्पी हो जाए। तो इसी स्पीड से हम इसे रेगुलरली चलाते जाएंगे फ्रेंड्स और इसको अच्छे से क्रिस्पी कर लेंगे। काजू बादाम यहाँ पर हमारे अच्छे से रोस्ट हो रहे हैं और साथ ही में इसमें वन फोर्थ कप अखरोट डाल देंगे। अखरोट आपके पास हो ना तो आप डाल सकते हैं, नहीं तो स्किप भी कर सकते हैं। और साथ ही में इसमें हम क्या डालने वाले हैं फ्रेंड्स, बहुत ही अच्छी चीज़ किशमिश, जो सबकी फेवरेट होती है बच्चों की तो ख़ास तौर से। और साथ ही में पम्पकिन सीड्स डाल देंगे और सभी को अच्छे से मिक्स करते हुए लगातार चलाते जाएंगे। ड्राई फ्रूट्स वाली जो नमकीन हम बना रहे हैं ना, ये हेल्दी के साथ साथ टेस्टी भी है और डिलीशियस भी। जब भी घर में मेहमान आने वाले हो ना तो इसको हम सर्व करेंगे ना तो बहुत ही अट्रैक्टिव लगेगी। और इतने सारे ड्राई फ्रूट्स एक ही नमकीन में, तो हेल्दी ऑप्शन तो ये है ही और खाने में तो भाई लजीज है। तो फटाफट से जिसको कुछ बनाना नहीं आता ना वो भी इसे ट्राई कर सकता है फ्रेंड्स। तो यहाँ पर सभी चीज़ें अच्छे से रोस्ट हो गई है और सभी को हम प्लेट में निकाल लेते हैं। यहाँ पर घी अभी भी गर्म है तो साथ ही में वन फोर्थ कप मूंगफली के दाने डाल देंगे और अच्छे से फ्राई कर लेंगे। अगर आप चाहते हैं कि मूंगफली को हम ऑयल में फ्राई करना चाहते हैं तो ऑयल में भी कर सकते हैं, ये आपकी अपनी चॉइस है। यहाँ पर हमने जितने भी ड्राई फ्रूट्स लिए हैं ना वो मार्केट में आपको इजीली अवेलेबल हो जाएंगे और कोई भी चीज़ नहीं मिलती हो फ्रेंड्स तो आप उसको स्किप भी कर सकते हैं। तो मूंगफली को अच्छे से फ्राई करते हुए, रोस्ट करते हुए चलते जाना है फ्रेंड्स। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मूंगफली में हमारे अच्छे से फ्राई हो गई है। तो इस स्टेज पर हम गैस को ऑफ कर देंगे। कढ़ाई अभी भी गर्म है तो इसको दो मिनट तक सौटे कर लेंगे और फिर निकाल देंगे।
साथ ही में टेस्ट अकॉर्डिंग वन फोर टी स्पून काली मिर्च पाउडर और वन फोर टी स्पून सैदा नमक डाल देंगे। सभी को अच्छे से मिक्स कर देंगे। आप चाहें तो इसमें लाल मिर्च पाउडर भी डाल सकते हैं टेस्ट अकॉर्डिंग, बट मैं यहाँ पर इसलिए सेंधा नमक का यूज़ कर रही हूँ कि रात में जो नहीं खाते हैं ना वो भी इसे खा सकते हैं। और रोस्ट किए हुए मखाने डाल देंगे और सभी को अच्छे से मिक्स कर देंगे। सारे ड्राई फ्रूट्स को हमने अच्छे से मिक्स कर दिया है फ्रेंड्स। अब है सर्व करने की बारी, तो आप चाहें तो इसे एयर टाइट कंटेनर में स्टोर करके भी रख सकते हैं और मैंने तो इस तरह से बाउल में सर्व किया है बिकॉज़ आपको दिखाना जो है, और सारे ड्राई फ्रूट्स को अच्छे से मिक्स करके हुए सर्व करते हुए चलते जाना है। और फ्रेंड्स क्या बताऊं आपको, जब मन करे तब बनाना है, तो फटाफट से इस नमकीन को ट्राई करें और अपने दोस्तों में शेयर करें। और इस तरह से गेस्ट आने वाले हो ना तो बाउल में सर्व करेंगे तो बहुत ही अट्रैक्टिव लगेगा। तो चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कीजिएगा और see you soon with new recipes and bye.